So hello friends, welcome in our channel nursing with Shweta. आज हम बात करेंगे फंक्शन ऑफ द प्लेसेंटा। इससे पहले हमने बात किया था प्लेसेंटा के बारे में, प्लेसेंटा के ओवरऑल हमने डिस्कशन किया था, उससे डेफिनेशन, उसकी कैरेक्टरिस्टिक, उसके एनाटॉमी, स्ट्रक्चर एंड उसके diameter, feto placental circulation, feto maternal circulation and basal plate and chorionic plate, इसके बारे में हमने डिटेल में डिस्कशन किया था। एंड इस वीडियो लेक्चर के थ्रू हम प्लेसेंटा के फंक्शन को देखेंगे। तो चलिए हम अपने वीडियो लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। सो we let's begin. तो इस वीडियो लेक्चर के थ्रू हम फंक्शन ऑफ द प्लेसेंटा के बारे में डिस्कशन करेंगे और इसमें देखेंगे कि प्लेसेंटा किस तरीके से mother to fetus nutrient waste product का कैसे ही ट्रांसफ़र करता है एंड इसके अलावा उसके respiratory function, excretory and nutritive function placenta किस तरीके से इन सभी काम को करता है ये देखेंगे। और इसके अलावा एंडोक्राइन फंक्शन को भी देखेंगे and barrier function and immunological function के बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। तो हमारे साथ बने रहिएगा। आज हम प्लेसेंटा के बारे में डिटेल में डिस्कशन करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं प्लेसेंटा का जो फंक्शन है ट्रांसपोर्टेशन का, उसके बारे में डिस्कशन कर लेते हैं कि प्लेसेंटा कैसे ट्रांसपोर्टेशन करता है, किस चीज़ का करता है, इसके बारे में देख लेते हैं। तो सबसे पहले गैसेस एक्सचेंज की बात करें, जो intake of oxygen and output of carbon dioxide करता है, इस प्रोसेस को करता है बाय द सिंपल डिफ्यूजन, ठीक है। एंड इसके अलावा अगर हम बात करें कि rate of oxygen flow from the placenta to fetus, मतलब प्लेसेंटा से fetus तक oxygen का फ्लो जो होता है वो किस रेट से होता है, तो eight M L per K G per minute, मतलब प्लेसेंटा fetus को पर मिनट एट एम एल पर के जी के हिसाब से oxygen का फ्लो करता है, ठीक है। Eight M L per K G per minute placenta to fetus oxygen का फ्लो रेट होता है, ठीक है। अगर total oxygen flow to the placenta की बात करें तो उसमें रहता है एक सौ पैंसठ से तीन सौ तीस M L per minute. Total oxygen flow to the placenta one sixty five to three thirty M L per minute. And यह जो गैसेस का एक्सचेंज होता है वो बाय द सिंपल डिफ्यूजन के थ्रू होता है। ऑलरेडी हमने इसका डिस्कशन अभी जस्ट किया है, ठीक है। नेक्स्ट फंक्शन है, ये तो हो गया हमारा गैसेस एक्सचेंज के बारे में। नेक्स्ट हमारा फंक्शन रहेगा न्यूट्रिटिव एक्सचेंज के बारे में कि, कि प्लेसेंटा किस तरीके से न्यूट्रिशन का एक्सचेंज करता है। fetus क्या करता है, मदर maternal का जो ब्लड होता है वहाँ से अपने न्यूट्रिशन को ऑब्टेन करता है, मतलब प्राप्त करता है। fetus maternal blood से अपने न्यूट्रिशन को ले लिया, ठीक है। अभी किस तरीके से किस प्रोसेस के थ्रू लेता है, ठीक है, इसके बारे में भी हम डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं ग्लूकोज के बारे में। जो ग्लूकोज होता है प्रिंसिपल सोर्स होता है एनर्जी का, और इस जिस प्रोसेस के थ्रू fetus के पास ट्रांसफ़र होता है उस प्रोसेस को हम कहते हैं फैसिलिटेड डिफ्यूजन। अब फैसिलिटेड डिफ्यूजन क्या है? फैसिलिटेड डिफ्यूजन के लिए एक ग्रेडियंट होना चाहिए। ग्रेडियंट का मतलब एक डिफरेंस क्रिएट होना चाहिए, मतलब ये डिफरेंस हम क्रिएट नहीं करते हैं, पहले से ही क्रिएटेड होता है, ठीक है। मतलब फैसिलिटेड डिफ्यूजन के लिए एक ग्रेडियंट होना चाहिए, एक डिफरेंस होना चाहिए, मतलब एक तरफ हाई कंसंट्रेशन और दूसरी तरफ लोअर कंसंट्रेशन। सिंपल डिफ्यूजन जो होता है हमेशा एक प्रोटीन के थ्रू होता है। प्रोटीन जो होता है इसका ट्रांसफ़र जो होता है एक प्रोटीन होता है। तो यहाँ पे जो ग्लूकोज को ट्रांसपोर्ट करेगा fetus तक, उस प्रोटीन को हम कहते हैं ग्लूट फर्स्ट प्रोटीन के नाम से जानते हैं। और जिस प्रोसेस के थ्रू ग्लूकोज fetus तक ट्रांसफ़र होता है उस प्रोसेस को हम फैसिलिटेड डिफ्यूजन के नाम से जानते हैं। और ये जो ग्लूट फर्स्ट होता है ना, वो सिंसिशियोट्रोफोब्लास्ट में लोकेटेड होता है। मतलब ये जो ग्लूट फर्स्ट है वो सिंसिशियोट्रोफोब्लास्ट में ही लोकेटेड होता है, जो कि एक प्रोटीन ट्रांसपोर्टर का काम करता है और ग्लूकोज को fetus तक by the facilitated diffusion glucose देता है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा है अमाइनो एसिड। अमाइनो एसिड कैसे ट्रांसफ़र करता है mother टू fetus? तो अमाइनो एसिड जिस प्रोसेस के थ्रू ट्रांसफ़र करता है उसे एक्टिव ट्रांसपोर्टेशन कहते हैं। अब एक्टिव ट्रांसपोर्टेशन का मतलब ये है कि किसी भी चीज़ को ट्रांसफ़र करने के लिए हमें एनर्जी की आवश्यकता होगी। एक्टिव का जब भी हम नाम लेते हैं तो वहाँ पे हमें एनर्जी चाहिए और पैसिव के लिए किसी तरीके की कोई एनर्जी की आवश्यकता नहीं होती है। तो यहाँ पे अमाइनो एसिड एक्टिव ट्रांसपोर्टेशन किया जाता है। अमाइनो एसिड का concentration higher in fetus blood than maternal blood. Amino acid का जो कंसंट्रेशन होता है वो fetus के अंदर ज़्यादा होता है कंपेयर टू mother. तो जब भी किसी भी चीज़ को लोअर कंसंट्रेशन में हायर कंसंट्रेशन की तरफ हम लेके जाते हैं तो वहाँ पे हमें एनर्जी लगता है, ठीक है, वहाँ पे एनर्जी की आवश्यकता होती है। और अगर हमें किसी भी चीज़ को हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की तरफ लाना है तो वहाँ पे किसी तरीके की एनर्जी की आवश्यकता नहीं होती है। तो यहाँ पे जो fetus है उसमें ऑलरेडी अमाइनो एसिड का कंसंट्रेशन ज़्यादा है और maternal ब्लड में अमाइनो एसिड का अमाइनो एसिड जो है वो कम है। लेकिन maternal ब्लड से fetus के ब्लड में, मतलब लोअर कंसंट्रेशन से हायर कंसंट्रेशन की तरफ अमाइनो एसिड को लेके जा रहे हैं तो वहाँ पे हमें एनर्जी लगेगा, ठीक है। तो इस प्रोसेस के थ्रू जो अमाइनो एसिड fetus तक ट्रांसफ़र होता है उसे एक्टिव ट्रांसपोर्टेशन कहते हैं, क्योंकि यहाँ पे हमें एनर्जी की आवश्यकता होती है।
और पैसिव ट्रांसपोर्टेशन में किसी तरीके की एनर्जी की आवश्यकता नहीं होती है, ठीक है। I think आपको ये चीज़ें समझ में आई हो कि एक्टिव ट्रांसपोर्टेशन किसे कहते हैं और पैसिव ट्रांसपोर्टेशन। एक्टिव ट्रांसपोर्टेशन का मतलब हमें एनर्जी की आवश्यकता है और पैसिव ट्रांसपोर्टेशन का मतलब हमें किसी तरीके की एनर्जी की आवश्यकता नहीं है। एक्टिव ट्रांसपोर्टेशन मतलब अगर किसी भी चीज़ को आप कम से ज़्यादा की तरफ लेके जाओगे तो आपको एनर्जी की आवश्यकता पड़ेगी, लेकिन अगर वही चीज़ आप ज़्यादा से कम की तरफ लेके आ रहे हैं तो ऑटोमेटिकली आ जाती है, किसी तरीके के कोई एनर्जी का वेस्ट नहीं करना पड़ता है, वो ऑटोमेटिकली स्पॉन्टेनियसली प्रोसेस हो जाता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे वाटर एंड इलेक्ट्रोलाइट किस प्रोसेस के थ्रू ट्रांसफ़र होती है मदर टू fetus. इसमें हम बात करें अगर सोडियम, पोटेशियम एंड क्लोराइड की, तो ये जिस प्रोसेस के through mother to fetus transfer होता है उसे कहते हैं सिंपल डिफ्यूजन। सिंपल डिफ्यूजन का मतलब यहाँ पे high concentration to lower concentration, ठीक है। एंड इसके अलावा अगर हम बात करें कैल्शियम, फास्फोरस एंड आयरन, तो ये इसके लिए एक्टिव ट्रांसपोर्टेशन की आवश्यकता पड़ती है। देयर क्योंकि कैल्शियम, फास्फोरस और iron their level higher in fetus than in maternal blood. जो कैल्शियम होता है, फास्फोरस होता है एंड आयरन होता है, उसका लेवल ऑलरेडी fetus के ब्लड में ज़्यादा होता है कंपेयर टू मदर के ब्लड में। तो इसको इस जिस प्रोसेस के through calcium, phosphorus and iron को ट्रांसपोर्ट किया जाएगा उसके लिए एनर्जी की आवश्यकता होगी। यह भी एक्टिव ट्रांसपोर्टेशन के थ्रू ही ट्रांसफ़र होता है मदर टू fetus, ठीक है। यहाँ पे भी एनर्जी की आवश्यकता होती है, ठीक है। मतलब जो चीज़ें fetus में ज़्यादा है और मदर में कम है तो मदर टू fetus अगर ट्रांसफ़र करना पड़ रहा है तो मतलब हायर लोअर कंसनट्रेशन से हायर कंसनट्रेशन में जाना पड़ रहा है तो वहाँ पे एनर्जी की आवश्यकता पड़ेगी, ठीक है। तो एक्टिव ट्रांसपोर्टेशन के through calcium, phosphorus and iron mother to fetus transfer होता है, ठीक है। एंड इसके अलावा अगर हम बात करें वाटर सॉल्युबल विटामिन किसके थ्रू ट्रांसफ़र होते हैं, तो यह भी एक्टिव ट्रांसपोर्टेशन के थ्रू ही ट्रांसफ़र होता है मदर टू fetus. नेक्स्ट जो हमारा फंक्शन है वो है एक्सक्रीटरी फंक्शन, ठीक है। तो waste प्रोडक्ट होते हैं from the fetus such as जैसे यूरिया हो गया, यूरिक एसिड हो गई, क्रिएटिनिन हो गया और excreted in maternal blood by the simple diffusion, ठीक है। मतलब जो भी waste प्रोडक्ट है fetus के पास, यूरिया हो गया, यूरिक एसिड और क्रिएटिनिन, ये सारी ही चीज़ें maternal ब्लड के में डाल दी जाती हैं और इसके थ्रू वो एक्सक्रीट आउट हो जाता है। और जिस प्रोसेस के थ्रू ट्रांसफ़र होता है maternal blood में, उसे कहते हैं सिंपल डिफ्यूजन प्रोसेस, ठीक है। यहाँ पे जो चीज़ें, जो waste प्रोडक्ट है, मतलब ये जो waste प्रोडक्ट है वो fetus में ज़्यादा है, मतलब fetus के पास हाई कंसंट्रेशन है और maternal के साइड में लाना है, मतलब maternal के साइड में लोअर कंसंट्रेशन है, तो इस जिस प्रोसेस के थ्रू आता है उसे कहते हैं सिंपल डिफ्यूजन, मतलब हायर कंसंट्रेशन से lower concentration, higher concentration fetus के पास है एंड लोअर कंसंट्रेशन mother के पास है। तो इस सिंपल डिफ्यूजन के through urea and uric acid, creatinine जो भी है एक्सक्रीट आउट कर दी जाती हैं maternal ब्लड में और वहाँ से फिर वो एक्सक्रीट आउट कर दिया जाता है, ठीक है ना। नेक्स्ट जो हमारा फंक्शन है प्लेसेंटा का, वो बैरियर फंक्शन, कि प्लेसेंटा बैरियर फंक्शन कैसे परफॉर्म करता है। बैरियर फंक्शन का मतलब it prevent the entry of the harmful substances from the mother to fetus. जो भी हार्मफुल सबस्टांसेस होती हैं उसको mother to fetus आने नहीं देती है, मतलब एक बैरियर का काम करती हैं, जो भी हार्मफुल सबस्टांसेस उसको fetus तक नहीं लाने देती हैं। लेकिन कुछ ऐसे हार्मफुल सबस्टांस होते हैं जो प्लेसेंटल बैरियर को क्रॉस कर जाते हैं और जब भी प्लेसेंटल बैरियर को क्रॉस कर जाते हैं तो इसे वर्टिकल ट्रांसमिशन के नाम से जानते हैं। जैसे कुछ इन्फेक्शन होते हैं जो कि क्रॉस कर जाते हैं, जैसे TORCH, toxoplasmosis and over other H I V, measles, varicella zoster, ये सारी चीज़ें ट्रांसफ़र कर जाती हैं। रुबेला हो गया, cytomegalovirus and herpes simplex virus, ये सारी चीज़ें can be cross the placenta जो कि हार्मफुल होता है और ये वर्टिकल ट्रांसमिशन के अंतर्गत आता है, ठीक है ना। एंड इसके अलावा अगर maternal आरबीसी अगर क्रॉस कर जाती है fetus में तो it can be causes the R H incompatibility, ठीक है। एंड इसके अलावा कुछ ड्रग्स ऐसे होते हैं जो कि प्लेसेंटा के थ्रू fetus में ट्रांसफ़र कर दिए जाते हैं, जैसे लिथियम कैन क्रॉस, एक अगर क्रॉस कर जाएगा तो वहाँ पे एक डिजीज कॉज करता है एप्स्टाइन बैरे एबनॉर्मल। इस डिजीज़ में abnormality in conduction system of heart, मतलब ये जो एप्स्टाइन बैरे एबनॉर्मल है हो जाती है तो इसमें जो हमारी कंडक्शन सिस्टम है हार्ट की वो एबनॉर्मल हो जाती है, ठीक है। एंड इसके अलावा अगर टेट्रासाइक्लिन क्रॉस कर जाता है तो ये टिथ का डिस्कलरेशन कर जाता है, मतलब जब टिथ का इरप्शन होगा तो उस टाइम पे जो टिथ होगी उसका डिस्कलरेशन कर देता है। इसके अलावा कुछ जो ड्रग हैं क्लोरोफेनिकोलोन, तो एक ग्रे बेबी सिंड्रोम कर करता है, इसमें सीवियर साइनोसिस होता है जिसके वजह से ब्लूइश डिस्कलरेशन हो जाता है बेबी पे, ठीक है ना। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं प्लेसेंटा किस तरीके से हार्मोनल फंक्शन को परफॉर्म करता है उसके बारे में, प्लेसेंटा से किस तरीके से कौन-कौन से हार्मोन का सिक्रीशन होता है उसके बारे में बात कर लेंगे। तो टोटली जो हमारी प्लेसेंटा से हार्मोन का सिक्रीशन होता है वो छः तरीके की होती हैं। पहला होता है बीटा एच सी जी हार्मोन जिसे हीमोकोरियोनिक गोनाडोट्रोपिन कहते हैं, एंड उसके अलावा एच पी एल इसे ह्यूमन प्लेसेंटल लैक्टोजन कहते हैं। एंड इसके अलावा एस्ट्रोजन हार्मोन सिक्रेट करता है, प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन को सिक्रेट करता है, इनहिबिन हार्मोन को सिक्रेट करता है और रिलैक्सिन हार्मोन को सिक्रेट करता है। अब तक मैंने सिक्स हार्मोन के बारे में ही पढ़ा है कि प्लेसेंटा से सिक्स तरीके के हार्मोन का सिक्रेशन होता है। अगर इसके अलावा आपको और भी हार्मोन का नाम पता है जो कि प्लेसेंटा के थ्रू सिक्रेट होता है तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताना, ठीक है ना। तो एक एक करके हम इन हार्मोन के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहला है हमारा हार्मोन बीटा एचसीजी हार्मोन, ठीक है। इसे बीटा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि हमारी जो सिन साइटोट्रोफोब्लास्ट होती है उसके टू पार्ट्स होते हैं। पहला जो पार्ट होता है उसे अल्फ़ा पोर्शन कहते हैं, जो कि थिन पोर्शन भी कहते हैं, एंड जो दूसरा पोर्शन होता है उसे बीटा पोर्शन, जो कि थिक होता है। जो अल्फ़ा पोर्शन होता है वो रिस्पॉन्सिबल होता है गैस एक्सचेंज करने के लिए, एंड इसके अलावा जो बीटा पोर्शन होता है वो रिस्पॉन्सिबल होता है हार्मोन को सिक्रीशन करने के लिए। तो जितने भी हार्मोन्स का सिक्रीशन होगा वो सिन साइटोट्रोफोब्लास्ट की बीटा पोर्शन से होती है, ठीक है ना। तो सबसे पहला जो हमारा इसमें हार्मोन है वो बीटा एचसीजी हार्मोन। ये जहाँ से सिक्रीट होता है, जो इसका सिक्रीशन साइट है वो है सिन साइटोट्रोफोब्लास्ट, ठीक है। अगर बीटा एचसीजी लेवल का मैक्सिमम होता है, अगर उसकी बात करें तो एट से नाइन वीक पर बीटा एचसीजी हार्मोन जो है वो बिल्कुल हाई होता है, क्योंकि beta HCG help in organ formation, so eighth week peak level पे होता है, ठीक है। एंड आफ्टर ट्वेंटी वीक के बाद इसका जो लेवल है एचसीजी हार्मोन का वो कम होने लगता है। बीस वीक तक ऑर्गेनोजेनेसिस का जो प्रोसेस है वो लगभग कंप्लीट हो गया रहता है, ठीक है। एंड इसके अलावा हम बात करें बीटा एचसीजी अर्लीस्ट डिटेक्शन की जाती है ब्लड के थ्रू, जो कि एट से नाइन वीक पे आफ्टर द फर्टिलाइजेशन के एट से नाइन वीक, एट से नाइन डे के बाद में हम इसे डिटेक्ट कर सकते हैं ब्लड में। और अगर यूरिन की बात करें तो बारह से चौदह दिन आफ्टर द फर्टिलाइजेशन, मतलब फर्टिलाइजेशन के बाद हम इसे, फर्टिलाइजेशन के बाद बारह से चौदह दिन पे इसे हम यूरिन में डिटेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारा जो हार्मोन है वो है एच पी एल हार्मोन, ठीक है। इसके बारे में हम थोड़ा बात कर लेते हैं। इसका जो सिक्रीशन साइट है वो है सिनसाइटोट्रोफोब्लास्ट, ठीक है। और इस हार्मोन को हम ह्यूमन सोमैटो मैमोट्रॉपिक हार्मोन के नाम से भी जानते हैं। एंड अगर हम इसके फंक्शन की बात करें तो it work as a anti insulin property, ये एंटी इंसुलिन प्रॉपर्टी का की जैसे वर्क करता है। And preparation of the breast for the lactation process, and H P L hormone जो है वो लैक्टेशन प्रोसेस के लिए ब्रेस्ट को प्रिपेयर करता है।
And by the hyperplasia and hypertrophy of breast cell, मतलब ब्रेस्ट सेल में हाइपरप्लेसिया एंड हाइपरट्रॉफी कर देता है फॉर द लैक्टेशन प्रोसेस, ठीक है। तो अब तक हमने क्या बात किया कि जो प्लेसेंटा होती है उसे सिक्स तरीके के हार्मोन का सिक्रीशन होता है। सबसे पहला है beta C G hormone, S P L hormone and इसके बारे में हमने बात कर लिया है। नेक्स्ट जो हमारा हार्मोन है वो है एस्ट्रोजन हार्मोन, ठीक है। इसका जो सिक्रीशन साइट है वो अर्ली pregnancy में अगर बात करें तो कार्पस लूटियम से सिक्रीट होता है एंड अगर लेट pregnancy से बात करें तो सिंसाइटोट्रोफोब्लास्ट से इसका सिक्रीशन होता है। एंड अगर इसके फंक्शन की बात करें तो hypertrophy and hyperplasia of the breast and the uterus, uterus में और ब्रेस्ट में हाइपरट्रॉफी और हाइपरप्लेसिया कराता है। एंड इसके अलावा इस सर्वाइकल राइपनिंग के लिए भी रिस्पॉन्सिबल होता है, ठीक है। मतलब सर्वाइकल राइपनिंग का मतलब सर्विक्स को सॉफ्ट करता है, ठीक है। नेक्स्ट जो हमारा हार्मोन है वो प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन। इसका जो सिक्रीशन साइट है अर्ली pregnancy में कार्पस लूटियम से और लेट pregnancy में सिंसाइटोट्रोफोब्लास्ट से। इसका जो फंक्शन है मेंटेन द pregnancy, pregnancy को मेंटेन करता है क्योंकि ये जो यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन है उसको सप्रेस कर देता है, जिससे यूट्राइन जो कि यूट्राइन जो है वो सेडअप होने से बच जाती है। It prevent the shed off of endometrium and suppress the uterine contraction during the pregnancy, ठीक। नेक्स्ट जो हमारा हार्मोन है वो है रिलैक्सिन। रिलैक्सिन हार्मोन का जो सिक्रीशन साइट है वो भी सिंसाइटोट्रोफोब्लास्ट है, ठीक। मैक्सिमम लेवल इसका रहता है during the process of labour, ठीक है। इसका जो फंक्शन है सर्वाइकल राइपनिंग के लिए भी रिस्पॉन्सिबल है, मतलब सर्विक्स को सॉफ्ट कर देता है and during the labour process and symphysis pubis को ये रिलैक्स कर देता है। मतलब ये जो रिलैक्सिन हार्मोन है सिंसाइटोट्रोफोब्लास्ट से सिक्रीट हुआ, मैक्सिमम इसका level during the process of the labour होता है, सर्वाइकल राइपनिंग करता है एंड सिम्फाइसिस प्यूबिस को during the process of the labour relax कर देता है, ठीक है। नेक्स्ट जो हमारा हार्मोन सिक्रीट होता है प्लेसेंटा के थ्रू वो है इनहिबिन ए हार्मोन। इसका सिक्रीशन भी सिंसाइटोट्रोफोब्लास्ट से होता है। Secretion early pregnancy four week after fertilization. And अगर इसके हम फंक्शन की बात करें तो ये एंटीरियर पिट्यूटरी से एफएसएच के सिक्रीशन को इनहिबिट कर देता है। जब एंटीरियर पिट्यूटरी से एफएसएच का सिक्रीशन नहीं होगा तो जो भी फॉलिकल, ये जो एफएसएच हार्मोन होती हैं क्या करती हैं, फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन होती हैं, फॉलिकल्स को स्टिमुलेट करती हैं। तो जब एफएसएच इनहिबिट हो जाएगा तो फॉलिकल आगे स्टिमुलेट नहीं हो पाएंगे एंड मतलब टोटल जो इसका काम करता है इनहिबिन हार्मोन, ये stop the menstruation cycle, follicles को स्टिमुलेट करेंगे, आगे का जो प्रोसेस है वो बंद हो जाएगा, मतलब स्टॉप द मेंस्ट्रुएशन साइकिल, ठीक है। इसके अलावा अगर हम प्लेसेंटा के इम्यूनोलॉजिकल फंक्शन की बात करें तो ये which immunoglobulin cross the placenta, तो जो आईजीजी होता है वो प्लेसेंटा को क्रॉस कर जाता है, ठीक है, जिससे it provide the passive natural immunity, जो कि पैसिव नेचुरल इम्यूनिटी प्रोवाइड करता है। तो ये रहा overall function of the placenta. इसको हम फिर, फिर से क्विक रिवीजन कर लेते हैं कि हमने प्लेसेंटा के फंक्शन के बारे में क्या-क्या एक्चुअली पढ़ा है। सो, सबसे पहले हमने पढ़ा था कि ट्रांसपोर्टेशन का काम करता है, गैसेस एक्सचेंज का करता है, O two C O two का, एंड जो जिस रेट से, आ, प्लेसेंटा से fetus तक oxygen का जो फ्लो होता है वो eight M L per K G per minute होता है। Total oxygen flow to the placenta एक सौ पैंसठ से तीन सौ एम एल पर मिनट देखा था। एंड इस प्रोसेस के, जिस प्रोसेस के थ्रू ये oxygen का एक्सचेंज होता है उसे सिंपल डिफ्यूजन कहते हैं। एंड इसके अलावा हमने nutrient एक्सचेंज कैसे होता है, किस प्रोसेस के थ्रू होता है, किस तरीके से ग्लूकोज, अ, किस तरीके से ट्रांसफ़र होता है, अमाइनो किस तरीके से ट्रांसफ़र होता है, तो इस तरीके हमने इन सब के बारे में बात किया था। एंड इसके अलावा एक्सक्रीटरी फंक्शन कैसे urea and uric acid creatinine इन सबको कैसे एक्सक्रीट आउट करता है बाय द सिंपल डिफ्यूजन, ये पढ़ा था। उसके अलावा इसके बैरियर फंक्शन को हमने पढ़ा था कि बाय द वर्टिकल ट्रांसमिशन के थ्रू किस तरीके से हार्मफुल जो सबस्टांसेस होते हैं प्लेसेंटा के थ्रू fetus में क्रॉस कर जाते हैं, ठीक है। एंड इसके अलावा हमने कुछ इसके हार्मोनल फंक्शन पढ़ा, इस किस तरीके के हार्मोन का सिक्रीशन होता है, beta H C G hormone, H P L hormone, estrogen hormone, progesterone hormone, inhibin hormone और रिलैक्सिन हार्मोन। एंड इसके अलावा इसके इम्यूनोलॉजिकल फंक्शन के बारे में पढ़ा। तो ये रही हमारे overall information regarding the function of the placenta. तो I hope इस video लेक्चर के थ्रू आपको कुछ बेनिफिट मिला हो। तो please like, share and subscribe my channel. And इस video लेक्चर से आपको कैसा लगा प्लीज़ इसके बारे में इंफॉर्मेशन मुझे ज़रूर दें थ्रू द कमेंट बॉक्स में, कमेंट में ज़रूर बताएं कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। So thank you, thank you for watching.